ओके, तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो भी हम लोग के टेंथ में मार्क्स आते हैं उसका परसेंटेज कैलकुलेट करना सीखेंगे। और इस परसेंटेज को कैलकुलेट करने का प्रोसीजर ये है कि पहले इस बात को समझ लें कि हम लोग जो मार्क्स कैलकुलेट करते हैं वो पाँच सब्जेक्ट, बिहार में मेनली पाँच सब्जेक्ट के फुल मार्क्स को लिखा जाता है। तो बिहार में सभी सब्जेक्ट को मिला करके पाँच सब्जेक्ट होते हैं। इंग्लिश का टोटल में मार्क्स नहीं ऐड होता है फ़िलहाल अभी तक, इन फ्यूचर अगर हो तो उसका हम कह नहीं सकते हैं। तो पाँच सब्जेक्ट मिला करके फुल मार्क्स होता है फाइव हंड्रेड और मुझे उसमें से मिले हैं टू फिफ्टी नंबर आए हैं, ठीक है। अभी मुझे इसका परसेंटेज निकालना है तो कैसे निकलेगा? तो इसका परसेंटेज निकालना है, इसका सिंपल सा क्या है कि आपको जितना भी नंबर आया है उसको 500 से डिवाइड कर दीजिए। यहाँ पे जो आपको जितना भी नंबर दिख रहा है, ये जो 250 नंबर है, ठीक है ना, ये 250 को 500 से डिवाइड कर देंगे। तो दो तरीका है, एक तरीका यहाँ पर है कि 250 को डिवाइड करना है कितने से, इस 500 से। यहाँ पे हम जैसे इंटर करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आंसर हमारा पॉइंट फाइव में आ गया है। इसको हमको कुछ नहीं करना है, यहाँ ऊपर में जो लिखा हुआ है ये परसेंटेज, इस पर क्लिक कर देना है और ये देखिए फिफ्टी परसेंट आंसर परसेंटेज आ गया। और ऐसे भी देखा जाए अगर 500 फुल पर हंड्रेड परसेंट है और उसका आधा 250 होता है तो परसेंटेज भी 50 परसेंट हो गया। ये हो गया आपका थोड़ा सा जटिल फार्मूला कहते हैं, थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड। इसको और सिंपल में हम लोग क्या समझते हैं कि यहाँ पे हमको मान के चलिए इस बार मेरा नंबर 300 आया है, उसको डिवाइड कर देना है 500 से। इंटर दबाएंगे, ये पॉइंट सिक्स है, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक कर देना है सिक्सटी परसेंट। यहाँ पे आप नंबर कुछ भी चेंज कीजिए, four hundred eighty percent, two hundred forty percent, one fifty, sorry यहाँ पे यहाँ पे वन फिफ्टी भी करते हैं थर्टी परसेंट। तो ये एक थोड़ा सा फार्मूला लग गया कि इसमें आप बस नंबर इनपुट करते जाओ, आपको आंसर आता जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। फिर से यह गलत जगह पे आ गया, four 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 nine nine, वाह हंड्रेड परसेंट के आसपास में चला गया। तो इसको अगर आप और डिटेल्स में जाना चाहते हैं तो इधर में इंक्रीज डिसमल कर सकते हैं, ये आपको देखिए इस तरह से दे देगा। अगर आपको एग्जैक्ट चाहिए, अगर आप एग्जैक्ट आंसर चाहते हैं तो इंक्रीज कर सकते हैं डिसमल, अप्रॉक्स में चाहिए तो डिसमल को आप डिक्रीज भी कर सकते हैं, ठीक है।
तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं। एक परसेंटेज और बता देता हूँ, अगर परसेंटेज बना ही रहा हूँ तो उसको भी कैलकुलेट कर लेता हूँ। एक परसेंट या रहने दीजिए, इस ज़्यादा लंबा हो रहा है, इसको नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करते हैं।